Guys, I am Shashank and welcome to Shashank study circle. तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं class 10 की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम 5.3 का क्वेश्चन नंबर 10 से लेकर 14 तक का solution करेंगे। तो इसके पिछले मैंने 1 से लेकर 9 तक का solution कर चुका है, तो यदि उसकी वीडियो नहीं देखी है तो 2 या 3 वीडियो है, आप नीचे आकर डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर जो 10 कहता है कि दर्शाइए कि A one, A two, A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है यदि ए एन नीचे दिए अनुसार परिभाषित हो। चलिए तो आपको क्या करना है, ए पी ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं, पहला कंडीशन है ए एन बराबर थ्री प्लस फोर एन। चलिए पहले कंडीशन के हिसाब से देखते हैं, नंबर फर्स्ट ए एन बराबर थ्री प्लस फोर एन लेना है। चलिए तो अब ए वन, एन के जब वन रखते हैं तो हो जाएगा three plus four into one, यानी तीन चार सात हो गया। उसी प्रकार ए टू ज्ञात करना है तो क्या हो जाएगा, three plus four into two, यानी देखिए चार दूनी आठ, आठ तीन ग्यारह। ए थ्री ज्ञात करना है तो एन की जगह कितना रखना पड़ेगा, थ्री रखना पड़ेगा, फोर इंटू थ्री, चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, यानी क्या है कि आप देख लें और डी निकाल लेते हैं साथ में, डी बराबर A two minus A one या A three minus A two, देखते हैं दोनों बराबर है या नहीं। ए, ए, ए टू क्या है, ग्यारह माइनस सात या पंद्रह माइनस ग्यारह। देखिए इसको ही घटाएं तो चार आता है, इसको ही घटाएं तो चार आता है, मतलब क्या है डी समान है, तो क्या ए पी में है, यहाँ लिख सकते हैं, इसीलिए सात ग्यारह पंद्रह डॉट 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 इसी प्रकार आगे ए पी में है, क्या है ए पी में है। चलिए अब ए पी में है तो इस कंडीशन के अनुसार आपको कहता है कि पंद्रह पदों का योग यहाँ छूट गया है, यहाँ लिख देते हैं कि आगे पंद्रह पदों तक का योग ज्ञात कीजिए, इसके पंद्रह पदों तक का योग ज्ञात कीजिए, इसके पंद्रह पदों तक का योग ज्ञात करें, का योग ज्ञात करें। चलिए तो योग ज्ञात करना है पंद्रह पद तक, तो चलिए लिख ले, यहाँ के हिसाब से देख लेते हैं। ए वन यानी ए बराबर सात है, डी बराबर आपका कितना आया था चार है, और देखिए एन बराबर पंद्रह पद दिया है, तो एस एन बराबर एस पंद्रह बराबर क्या करना है आपको ज्ञात करना। चलिए एस पंद्रह बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह बटा दो into two A, two into A का मान सात plus N minus one, N का मान पंद्रह माइनस एक, डी का मान चार। चलिए तो पंद्रह बटा दो इंटू सात दूनी चौदह, पंद्रह में से गया चौदह, चौदह चौका छप्पन। चलिए तो हो गया पंद्रह बटा दो गुने सत्तर। चलिए पैंतीस दूनी सत्तर, तो पैंतीस गुने पंद्रह कितना पाँच सौ पच्चीस। तो यही आपका आंसर हो गया। तो यह था आपका क्वेश्चन नंबर दस का solution.
के फर्स्ट का solution. चलिए क्वेश्चन नंबर दस का दो देखते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है ए एन बराबर nine minus five five N. चलिए देख लेते हैं। दूसरा है ए एन बराबर नाइन माइनस फाइव एन। चलिए एन माइनस है, अब इसको क्या करना है कि बारी बारी से आपको हल करना है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं इसको भी हम बारी बारी से हल करते हैं। चलिए यहाँ भी ए एन की जगह वन रखना है तो nine minus five into one कितना हो जाएगा फोर। उसी प्रकार ए टू रखेंगे तो nine minus five into two, दस में से कितना नौ गया तो माइनस वन। ए थ्री लेते हैं तो nine minus five into three, पाँच या पंद्रह, पंद्रह में से नौ गया माइनस छः। अब देख लेते हैं डी बराबर A two minus A one या A three minus A two के हिसाब से देख लेते हैं तो हो जाएगा कितना माइनस वन माइनस फोर या minus six minus minus one, यानी देखिए माइनस फाइव या इधर भी कितना आ जाएगा माइनस फाइव, यानी क्या है इसीलिए अब लिख लेंगे कि चार कॉमा माइनस एक कॉमा माइनस छः क्या है ए पी में है, क्या है ए पी में है, तो ए पी में है तो आपको क्या कहता है कि पंद्रह पद तक का योग ज्ञात करना है। चलिए तो देख लेते हैं ए बराबर कितना है, ए बराबर कितना है चार आया है, डी बराबर कितना है माइनस पाँच है, एन बराबर पंद्रह दिया ही है तो एस पंद्रह का मान क्या करना है ज्ञात करना है। तो एस पंद्रह बराबर कितना एन बटा टू यानी पंद्रह बटा दो इंटू टू इंटू ए का मान चार, एन माइनस वन यानी पंद्रह माइनस एक और डी का मान माइनस पाँच। चलिए हो गया पंद्रह बटा दो, चार दूनी आठ, चौदह, चौदह पच्चीस सत्तर यानी माइनस सत्तर कितना पंद्रह बटा दो गुने माइनस बासठ, चौदह, चौदह पच्चीस सत्तर होगा ना, ये माइनस में है तो उसके कारण माइनस लिखेंगे। अब देखिए दो बार से ये कटेगा इकतीस, तो माइनस इकतीस गुने पंद्रह कितना माइनस चार सौ पैंसठ, यही आपका आंसर हो गया। तो इस प्रकार क्या है आप क्या कर सकते हैं इसको बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है कि यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग कितना है यानी एस एन का मान दिया हुआ है कितना चार एन माइनस एन स्क्वायर, तो इसका प्रथम पद क्या है यानी प्रथम पद यानी कहता है कि ए वन ठीक है बराबर वाट ज्ञात करना है। प्रथम पद को आप एस वन लेकर भी क्या कर सकते हैं बना सकते हैं, यहाँ दिया है ठीक है। और कहता है प्रथम दो पदों का योग यानी आपको एस टू बराबर वाट, एस टू बराबर क्या है ज्ञात करना है। पता है प्रथम दूसरा पद क्या है यानी ए टू बराबर वाट, इसी प्रकार तीसरा पद ए थ्री बराबर वाट, दसवां पद ए दस बराबर वाट और कहता है एनवा पद ए एन बराबर वाट, क्या करना है आपको, ज्ञात करना है। चलिए तो सबसे पहले हम एस एन बराबर देखिए अंतिम पद दिया हुआ है तो अंतिम पद से एक पहला पद एस एन माइनस वन लेते हैं, तो कितना हो जाएगा four n minus one minus n minus one का होल स्क्वायर। ठीक है, चलिए ये इसका फॉर्मूला हो जाता है। चलिए तो हो जाएगा कितना, यहाँ पर देखिए हो जाएगा four n minus four minus, इसको देख लेते हैं तो कितना हो जाएगा एन का square minus two into n into one plus one का स्क्वायर। चलिए हो गया, तो कितना हो जाएगा four n minus four minus n square minus into minus plus two n plus into minus minus one. चलिए तो हो गया। अब देखिए चार और दो छः n minus n square minus five हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अब हम क्या कर लेते हैं, एस एन माइनस वन का मान कितना है इसको लिख लेते हैं six n minus n square minus five हो गया। अब चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले अंतिम पद निकालते हैं एन। देखिए एन में अगर एस एन का मान दिया हो या एस एन माइनस वन का मान दिया हो तो अंतिम पद का फॉर्मूला होता है S n minus S n minus one. ठीक है, आपको ये एक फॉर्मूला है, ठीक है, इसको याद रखना है कि यदि क्या हो कि पदों का योगों का मान दिया है तो फॉर्मूला होता है एन बराबर S n minus S n minus one. चलिए तो यहाँ लिख लेते हैं एन बराबर एस एन का मान आपको प्रश्न में दिया था four n minus n square minus, अभी आपने जस्ट निकाला है एस एन का मान six n minus n square minus five. ठीक है, चल लिख लेते हैं four n minus n square minus six n minus into minus plus n square minus into minus plus, देखिए एन स्क्वायर से एन स्क्वायर खत्म, तो कितना हो जाएगा minus two n plus five. ठीक है, या इसको सजा लें तो फाइव माइनस टू एन हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए आगे क्या करते हैं, अब हमको बारी बारी से मान ज्ञात करना है। सबसे पहले था एन बराबर वन पर, यानी पहला पद आपको ज्ञात करना था, तो ए वन, ए वन का मान कितना हो जाएगा फाइव माइनस टू एन दिया हुआ है, तो five minus two into one, तो पाँच माइनस दो बराबर कितना तीन, ये आपको हो गया ए वन का मान। दूसरा में कहता था कि आपको दो पदों का योग ज्ञात करना है, तो एस एन बराबर दिया है कितना four n minus n square, तो एस टू ज्ञात करना है तो चार इंटू दो माइनस दो का स्क्वायर, तो आठ माइनस चार कितना मान आएगा चार आंसर। ठीक है, चल तीसरा देखते हैं। हमको कहता है कि दूसरा पद ज्ञात कीजिए, तो एन बराबर हमको पता है कितना है फाइव माइनस टू एन है। ठीक है, चलिए हमको ज्ञात करना है ए टू, तो five minus two into two, पाँच में चार गया एक, यही आपका आंसर है। चलिए चौथा कहता है कि अब इसमें क्या है, हमको तीसरा पद ज्ञात करना है, यानी एन बराबर कितना है तो फाइव माइनस टू एन, तो तीसरा पद यानी ए थ्री ज्ञात करना है तो five minus two into three, तो पाँच में छः गया कितना, माइनस वन आंसर, ठीक है। अब देखिए इसी में कहता है कि दसवां पद ज्ञात कीजिए, क्या ज्ञात कीजिए, दसवां पद। चलिए तो ए दस कितना हो जाएगा, फाइव माइनस टू इंटू दस, तो कितना, माइनस पंद्रह आंसर। और आपको कहता था एन का मान ज्ञात करना, तो एन का मान तो आप पहले क्या कर चुके हैं, एन का मान तो आप निकाल चुके थे ना, फाइव माइनस टू एन। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह का solution. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में। कहता है कि ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से क्या हैं, विभाज्य हैं। तो हम लिखेंगे कि छः से विभाज्य, क्या छः से विभाज्य धन पूर्णांक, छः से विभाज्य धन पूर्णांक कौन कौन है, छः है, बारह है, अठारह है, डॉट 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 क्या है, है कहीं तक, ठीक है। अब चलिए हमको कहता है एस चालीस यानी चालीस पूर्णांक, तो चालीस पूर्णांक का योग ज्ञात करना है तो एन, एन का मान तो चालीस हो गया, तो चालीस बटा two into two into A, A का मान कितना है छः, प्लस एन मान, एन का मान तो चालीस दिया है, चालीस पद है, और डी देखें तो बारह में से छः गया, छः का अंतर चल रहा है, ठीक है। तो चालीस बटा दो इन्हें काटे तो बीस, तो बीस इंटू देख लें छः दूनी बारह, उनचालीस छः दो सौ चौंतीस, ठीक है। तो बीस गुना दो सौ छियालीस देखें तो कितना जाएगा, उनचास सौ बीस आपका ये हो गया चालीस धन पूर्णांकों का योग। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर बारह। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात कीजिए। तो आठ लिखेंगे, आठ के प्रथम पंद्रह गुणज, ठीक है, कौन कौन हो जाएंगे, आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस, डॉट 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 आगे, यानी पंद्रह तक जब तक जाएंगे तब तक जाना। चलिए तो यहाँ ए बराबर कितना है, आठ है, डी बराबर सोलह में से आठ के आठ का अंतर चलेगा, आठ का गुणज है तो आठ का अंतर ना, एन बराबर पंद्रह पद तक का तब पंद्रह गुना तक ज्ञात करता है, तो हमको ज्ञात करना क्या है, एस पंद्रह का मान। तो चलिए एस पंद्रह बराबर एन बटा टू, एन का मान पंद्रह बटा दो into two into A, A का मान आठ, एन, एन का मान पंद्रह माइनस एक, डी का मान कितना आठ। चलिए पंद्रह बटा दो इंटू आठ दूनी सोलह प्लस चौदह अठी एक सौ बारह, तो पंद्रह बटा दो, पंद्रह बटा दो इंटू एक सौ अट्ठाईस यानी कितना चौंसठ, तो चौंसठ गुने पंद्रह कितना हो जाएगा नौ सौ साठ आपका आंसर हो जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर तेरह। चले चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह में।
चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है कि जीरो और पचास के बीच की पचास की विषम संख्याओं का योग ज्ञात करना है। जीरो और पचास के बीच जितनी विषम संख्या उसको क्या करना है, योग ज्ञात करना है। तो हम लिखेंगे कि जीरो और पचास के बीच, जीरो और पचास के बीच विषम संख्याएं क्या है, विषम संख्याएं। अब कौन कौन है भाई, हम उसको देख लेते हैं। तो जानते हैं जीरो के बाद स्टार्ट होता है एक तीन पाँच सात और डॉट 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 जाएगा उनचास तक, क्योंकि पचास क्या है सम संख्या, तो उसके एक पीछे वाला क्या होगा, विषम संख्या होगा। तो यहाँ ए बराबर एक मान कितना वन है, डी का मान कितना दो का अंतर चलेगा, एन का मान दिया हुआ उनचास, लास्ट पर उनचास है ना। चलिए सबसे पहले एन का मान ज्ञात कर लेते हैं, एन बराबर A plus N minus one into D. N का मान उनचास, क्योंकि हमको एन एन नहीं दिया है। चलिए एन का मान ज्ञात करना, ए का मान वन है, एन माइनस वन, डी का मान देखिए दो है, तो ये किधर जाएगा तो उनचास में से गया अड़तालीस, ये इधर गुना में इधर आएगा तो भाग में बराबर एन माइनस वन, तो चौबीस दूनी अड़तालीस, तो एन का मान कितना हो जाएगा चौबीस, ये माइनस में इधर जाएगा तो जुटेगा तो चौबीस एक पच्चीस, तो एन यानी कितने पद होंगे इसमें कुल पच्चीस पद हैं, तो यानी हमको इस पच्चीस का मान ज्ञात करना है। तो एन बटा टू यानी पच्चीस बटा two into two two A, two into A का मान वन, एन माइनस वन यानी पच्चीस माइनस एक गुने डी का मान कितना दो। चलिए तो हमको क्या है इसका योग ज्ञात करना है। तो चलिए पच्चीस बटा दो, दो इकाई दो प्लस चौबीस दूनी अड़तालीस, चलिए तो पच्चीस बटा दो गुने अड़तालीस दो पचास, तो चलिए इसको काटेंगे तो पच्चीस, तो पच्चीस गुना पच्चीस कितना छः सौ पच्चीस, ये आपका आंसर हो गया। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर चौदह का solution. तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।